नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको निर्जला एकादशी की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कथा पसंद आई तो कमेंट बॉक्स में भगवान विष्णु की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को निर्जला एकादशी कहा जाता है। निर्जला एकादशी पर किया गया व्रत अनुष्ठान बेहद फलदायी है। इस दिन किए गए पूजन व दान पुण्य से अच्छे पुण्य की प्राप्ति होती है। मान्यता है कि भगवान विष्णु का आशीर्वाद दिलाने वाले सभी एकादशी व्रत में निर्जला एकादशी व्रत सबसे कठिन होता है। अगर आप साल की 24 एकादशी का व्रत नहीं कर पाते तो इस एक व्रत को करने मात्र से ही आप सारा पुण्य कमा सकते हैं। सभी एकादशियों पर हिंदू धर्म में आस्था रखने वाले भगवान विष्णु की पूजा करते हैं व उपवास रखते हैं। मान्यता है कि इस दिन व्रत रखने, पूजा और दान करने से व्रती जीवन में सुख समृद्धि का भोग करते हुए अंत में मोक्ष को प्राप्त होता है। लेकिन इन सभी एकादशियों में से एक ऐसी एकादशी भी है जिसमें व्रत रखकर साल भर की एकादशियों जितना पुण्य कमाया जा सकता है, वह निर्जला एकादशी है। शास्त्रों में निर्जला एकादशी के व्रत को सबसे कठिन और पुण्य फलदायी बताया गया है। इस व्रत में जल का त्याग करना पड़ता है। इस दिन बिना कुछ खाए पिए व्रत रखने से सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। मान्यता है कि मात्र इस एकादशी को कर लेने से साल भर की एकादशियों के बराबर फल प्राप्त होता है। इस एकादशी को भीमसेनी एकादशी भी कहा जाता है। इस दिन व्रत रखकर पूजा करने और निर्जला एकादशी व्रत की कथा पढ़ने से भगवान विष्णु की विशेष कृपा प्राप्त होती है। आइए अब सुनते हैं निर्जला एकादशी की ये कथा। एक समय की बात है, एक जाट था। उसकी नई नई शादी हुई थी। वो पहली बार अपनी पत्नी को लेने ससुराल जा रहा था। रास्ते में उसने देखा एक गाय तालाब में पानी पीने जाती है। जेठ का महीना था। गाय तालाब में फंस जाती है, निकल नहीं पाती। तो वह उस जाट को देखती है और उससे कहती है कि भाई, मैं तालाब में फंस गई हूँ, कृपा करके मुझे इस तालाब से निकलने में मेरी मदद करो। लेकिन वह जाट मना कर देता है और कहता है, नहीं नहीं, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। मैं अपनी पत्नी को लेने पहली बार ससुराल जा रहा हूँ। अगर मैं तालाब में घुसा तो मेरे कपड़े गंदे हो जाएंगे। गाय ने बार बार जाट से विनती की, लेकिन वह जाट नहीं माना।
गाय ने कहा, अरे भाई, आज निर्जला ग्यारस का दिन है। अगर तुम मेरी मदद करोगे तो तुम्हें बहुत पुण्य मिलेगा। मैं तुम्हें वरदान दूंगी, तुम्हारी सात पीढ़ियां तर जाएंगी, तुम्हें हर सुख मिलेगा। लेकिन वह जाट नहीं माना। तब गाय को बहुत गुस्सा आ गया। तब गाय ने गुस्से से कहा कि अगर तुम मेरी मदद नहीं करोगे, मुझे इस तालाब से नहीं निकालोगे, तो मैं तुम्हें श्राप दे दूंगी। और ऐसा कहकर गाय ने उस जाट को श्राप दे दिया कि जा, आठ पहर बाद तू गधा बन जाएगा। वो जाट डर गया और गाय से माफी मांगने लगा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। वह गाय तालाब में पूरी तरह डूब गई थी। जाट बहुत दुखी हुआ और दुखी मन से अपने ससुराल पहुंच गया। सबने अपने जमाई का आदर सत्कार किया, लेकिन उसने अपनी पत्नी से कहा कि हमें अभी निकलना है, तुम जल्दी से तैयार हो जाओ। सब लोगों ने जमाई से कहा कि जमाई जी, अभी तो आप आए हो, आज रुक जाओ, कल चले जाना। लेकिन उसने तो जैसे जाने की जिद ही पकड़ ली थी। तब उसकी पत्नी ने कहा कि सब लोग इतना कह रहे हैं तो रुक जाओ, कल चलेंगे। तब जाट ने सारी बात अपनी पत्नी को बताई। श्राप की बात सुनकर उसकी पत्नी तुरंत तैयार होकर अपने पति के साथ घर के लिए चल दी। दोनों घर पहुंच जाते हैं और आठ पहर बाद वह जाट गधा बन जाता है। अब उसकी पत्नी अपने पति के साथ अंदर ही रहती है, लेकिन धीरे धीरे उसके घर का सारा सामान खत्म हो जाता है। उनके खाने पीने को कुछ नहीं बचता। वो बहुत दुखी हो जाते हैं। तब एक दिन वह गधा कहता है कि तुम मुझे लेकर मजदूरी करने चलो। तब वह दोनों नगर के राजा के यहाँ मजदूरी करने पहुंच जाते हैं। राजा के यहाँ कुआं खोदने का काम चल रहा था। वहीं पर वह मिट्टी डालने का काम करने लगती है। जब सब मजदूरों ने देखा कि वह अपने सिर पर रखकर मिट्टी डाल रही है तो सबने उससे कहा, बहन, तुम्हारे पास तो यह गधा है, फिर तुम अपने सिर पर रखकर मिट्टी क्यों डाल रही हो? इस गधे पर रखकर मिट्टी क्यों नहीं डालती? लेकिन वह कुछ नहीं कहती, चुपचाप अपना काम करती रहती है। यह सब दूर से राजा भी देखते थे। उन्हें बहुत आश्चर्य हो रहा था। एक दिन राजा से रहा नहीं गया और राजा ने जाट की पत्नी से पूछा, बहन, मैं कई दिनों से देख रहा हूँ, तुम अपने सिर पर रखकर मिट्टी डालती हो, जबकि तुम्हारे पास तो यह गधा है, तो तुम इस गधे से मिट्टी क्यों नहीं डालती? तब जाट की पत्नी ने कहा कि महाराज, ये गधा नहीं, मेरे पति हैं, मैं इनसे मिट्टी कैसे डलवा सकती हूँ? तब राजा ने कहा, ऐसा कैसे हो सकता है?
तब वह कहती है कि ऐसा एक गाय के श्राप के कारण हुआ है और वह सारी बात राजा को बता देती है। तब राजा अपने यहाँ एक पंडित को बुलाते हैं और इसका समाधान पूछते हैं। तब पंडित जी कहते हैं, महाराज, इसका एक ही समाधान है। जिस व्यक्ति ने अपने जीवन काल में 101 ग्यारस की हो और उसका फल वो इस गधे को दे दे तो ये मनुष्य रूप में बदल सकता है। तब राजा ने अपने राज्य में ऐलान करवा दिया कि जिसने 101 ग्यारस की हो वो उसका फल इस गधे को दे दे, मैं उसे अपना आधा राज्य दे दूंगा। पूरे राज्य में कोई नहीं था जिसने पूरी 101 ग्यारस की हो। तभी एक बूढ़ी औरत महल में आती है और वह कहती है, महाराज, मैंने पूरी 101 ग्यारस की है। तब राजा ने कहा, तो तुम अपनी 101 ग्यारस का फल इस गधे को दे दो, मैं तुम्हें बहुत धन दूंगा। तब वह बूढ़ी औरत कहती है कि हे महाराज, मैं इस धन दौलत का क्या करूंगी? अब मेरे जीवन के दिन ही कितने बचे हैं, अब मेरे लिए यह धन दौलत किसी काम की नहीं है। फिर वह बूढ़ी औरत कहती है, महाराज, मैं 100 ग्यारस का फल इस गधे को दे दूंगी, लेकिन एक निर्जला एकादशी को अपने पास रखूंगी, क्योंकि निर्जला एकादशी से मुझे मोक्ष की प्राप्ति होगी, विष्णु भगवान के दर्शन होंगे। ऐसा कहकर उस बूढ़ी औरत ने 100 ग्यारस का फल उस गधे को दे दिया, जिससे उस गधे का शरीर फिर से इंसान का हो गया। लेकिन एक ग्यारस कम होने के कारण उसके शरीर में एक पूंछ रह गई, वह उसके शरीर से नहीं हटी। इस तरह ग्यारस के फल से उस जाट को गाय के श्राप से मुक्ति मिली। अब जाट और उसकी पत्नी राजा को धन्यवाद देकर वहां से चले गए और खुशी खुशी जीवन बिताने लगे। फिर जाट की पत्नी हर निर्जला एकादशी को व्रत रखती और पूजन करती थी। जय हो भगवान विष्णु की। तो हे भगवान विष्णु, जैसे आपने इस जाट और उसकी पत्नी पर अपनी कृपा की, वैसे ही अपने सभी भक्तों पर अपनी कृपा सदा बनाए रखना। जय हो भगवान विष्णु की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।